नमस्कार दोस्तों, जुड़ चुके हैं Dainik State Samachar के साथ और इस वक्त हम अखनूर के के आर रिसोर्ट में हैं, जहां पे कल की तैयारियां जो है वो ज़ोरों शोरों से चल रही हैं। हम आपको बता दें, ग्रैंड फिनाले UBHARTE KALAKAAR presents Jackson Culture Institute of Society. हमारे साथ जैक्सन सर हैं यहाँ पे, विस्तार में आपको बताएंगे कि UBHARTE KALAKAAR। सर बहुत बहुत स्वागत है और बहुत बहुत मुबारकबाद है आपको कि इस तरह का ग्रैंड फिनाले SEASON .2 जो है वो आज इस बार अखनूर में होने जा रहा है।
जी बिल्कुल जी, नमस्कार राबिया जी, State Samachar का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने अपना कीमती समय निकाल के मेरे इस प्रोग्राम को, मेरे नहीं ये आपका ही प्रोग्राम गया Jammu के, अ, जैसे जो हमारे बच्चे करते हैं वैसे ही अखनूर के सभी बच्चों का प्रोग्राम है। UBHARTE KALAKAAR SEASON .2 29 को Jammu में था और सेवन्थ ऑफ जून ये कल अखनूर में के आर रिजॉर्ट ज्यौड़ियाँ रोड बल्लेबाग यहाँ पे होने जा रहा है। सुबह 10 बजे हम शुरू करेंगे। Inter school dance competition, singing competition, modelling, fancy dress competition है और ऑनलाइन ऑडिशन ओपन कंपटीशन भी है। सभी बच्चों ने जोर शोर से तैयारियां कर रखी हैं।
जैसे कि ग्रीन कार्ड एंट्री भी कल है।
अरे बिल्कुल, सभी का मोस्ट वेलकम है। नो पास, नो कुछ टिकट नहीं, सिर्फ आइए और प्रोग्राम देखिए, बच्चों की हौसला अफजाई करिए, तालियां बजाइए और जाके हमारे Jammu के अलावा जो, अ, ये वाले, अ, आउटसाइड एरिया हैं, इनका टैलेंट भी है, वो उनको देखने को मिले। मेरे अखनूर के बच्चों के लिए ये एक सुनहरा मौका है। छुट्टियां पड़ गई हैं, फिर भी बच्चे जो हैं बड़ी जोर शोर से तैयारी करके आ रहे हैं। तो देखते हैं कल के, आ, कितना दम है बच्चों में और अपने हुनर का जो जलवा है सभी, आ, ऑडियंस के सामने, लोगों के सामने, पेरेंट्स के सामने और डिग्निटरीज के सामने वो सभी रखने जा रहे हैं।
जी जैक्सन सर, एक बात जानने की कोशिश करेंगे, ये जो UBHARTE KALAKAAR कल यहाँ पे प्रेजेंट शो दिखाने वाले हैं, अपना टैलेंट दिखाने वाले हैं, खास करके, अ, हम, अ, रूरल एरियाज में ले लें, अ, अर्बन के तो आप देखते ही रहते हैं, लेकिन रूरल में ऐसे ऐसे टैलेंट छुपे हैं जो बाहर नहीं निकल रहे, तो इस बार आप बाहर निकालने जा रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल आते, बिल्कुल। देखिए, बड़ी, अ, अचंभे की बात है, 3 साल की लड़की कहाँ गीगड़ियाल हालांकि मैं गया नहीं हूँ वहाँ पे।
जी।
3 साल की लड़की ब्लॉ-, ब्लॉगिंग करती है, उसने गाना भी गाया, उसने डांस भी किया और मॉडलिंग फैंसी ड्रेस में भी उसने आके ऑडिशन दिया। पेरेंट्स वहाँ से चले, आई थिंक 2.5-3 घंटे लगते हैं वहाँ आने जाने, है ना।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
पेरेंट्स आए हैं, उन्होंने आके बच्चों का ऑडिशन दिया और बड़ी खुशी हुई। ऐसे ही Jammu के 29 के जो, अ, फिनाले था मेरा, उसमें 3 साल के बच्चे ने हारमोनियम बजा के गाना भी गाया, पूरी सरगम भी सुनाई। आई थिंक वो कल यहाँ भी आएगा। ऐसा ही है कि जो, अ, हमारे, अ, आउटसाइड एरिया हैं जितने भी, इनका टैलेंट जो है बाहर आना चाहिए। अखनूर के जितने भी दूर दूर के एरिया हैं, सिटी के हैं, सब बच्चे आ रहे हैं, खासकर गांव के ज़्यादा बच्चे आ रहे हैं।
जी सर, ये, अ, इनकी जो रिजल्ट है वो भी कल ही हो जाएगा डिसाइड?
बिल्कुल, बच्चों का कल रिजल्ट भी हो जाएगा, जजमेंट भी हो रही है, इनके एक फिनाले भी है और आगे वाले बिग स्टार ऑफ Jammu का ऑडिशन भी है।
जी।
समझिए दोनों, दो पंथ और एक आज का हम कर रहे हैं।
जी।
तो आगे जो बच्चे हमारे बिग स्टार ऑफ Jammu से निकल के गोवा में नेशनल में जाके वहाँ कंपटीशन करेंगे, वो उनकी जो शुरुआत है इन बच्चों के लिए अभी से हम शुरू कर देंगे, ताकि ये अनाउंसमेंट हो जाएगी कि ये बच्चे अभी से चार पाँच महीने पहले तैयारी करना शुरू कर देंगे, ताकि सितंबर अक्टूबर में ये बच्चे जाके नेशनल में जाके आगे अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो इसलिए ये ऐसे प्रोग्राम जो है कोशिश कर रहा हूँ कि मेरा अपना अखनूर है, मेरी अपनी तहसील है, मेरा अपना घर है, इन बच्चों के लिए ऐसे जो है प्लेटफॉर्म का जो है हम लोग रेडी करें, ताकि इनका टैलेंट जो है वो कहीं पीछे ना रहे, पूरी दुनिया में जाके फैले।
जी, जैक्सन सर को तो आप जानते हैं, मिसेस जैक्सन भी आज यहाँ पे हैं। मैम क्या बोलेंगे, अर्बन में प्रोग्राम होते रहते हैं, आज रूरल में इतना बड़ा शो जो है वो करवाने जा रहे हैं।
मैम अ, सबसे पहले तो राबिया जी आपका थैंक यू सो मच कि अपना इतना इतनी गर्मी में इतना कीमती समय निकाल के हमारे लिए आए। अ, बस मेरा यही कहना है कि जो गांव साइड से एरिया से लोग बच्चे आते हैं उनके लिए थोड़ा प्लेटफॉर्म की कमी होती है, क्योंकि दूर से बच्चे चलकर Jammu तक, क्योंकि यहाँ पे मैंने देखा है कि कोई स्टेज वगैरह कुछ भी नहीं है बच्चों के लिए, इसलिए लेकिन माँ बाप को बच्चों के लिए बहुत इंटरेस्ट है आजकल। पहले का ज़माना नहीं है जो बच्चों के लिए कोई इंटरेस्ट नहीं होता था या बच्चों को इंटरेस्ट नहीं होता था। आजकल बच्चों में भी बहुत इंटरेस्ट है और उनके पेरेंट्स जो होते हैं वो भी बहुत बच्चों को अपने उनके कला को आगे निकालने के लिए उन, उनको बड़ा ही सपोर्ट कर रहे हैं।
ज़्यादा प्रोत्साहन करते हैं।
हाँ जी, बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसके लिए पेरेंट्स का भी बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि वो अपने बच्चों की जो कला है उसको छुपने नहीं दे रहे।
जी।
सबसे बड़ी बात यही होती है कि पेरेंट्स की कि उनको भी अपने बच्चों की कला की समझ है कि उनके अंदर कितना टैलेंट है, क्योंकि हमारे आपको पता है सिटी में भी टैलेंट, गांव में भी टैलेंट की कमी नहीं है, बस उनको कमी है तो सिर्फ प्लेटफॉर्म की। और हम यही कोशिश कर रहे हैं कि बच्चों, छोटे बच्चों तक जो दूर दराज के गांव के इलाकों के बच्चे हैं जो थोड़ा सिटी तक नहीं पहुंच पाते हैं, कि कोई कोई को फाइनेंशियल सपोर्ट होती है, कईयों की फैमिली प्रॉब्लम्स भी होती है जो दूर तक नहीं जा सकते हैं, क्योंकि एक दो पेरेंट्स, बड़े सारे पेरेंट्स आते हैं कि उनकी, उनको बच्चों में बहुत ज़्यादा टैलेंट बट उनको फैमिली सपोर्ट नहीं है और कईयों को फाइनेंशियली सपोर्ट नहीं है, और उनके लिए हम थोड़ा पास और उनके लिए फ्री में भी हम कई बच्चों को करवा रहे हैं कि क्योंकि उनका टैलेंट नहीं छुपे। तो बस हम यही कहना चाहते हैं कि और बच्चे आएँ, गाँव से भी आएँ और अपना बढ़ चढ़ के हिस्सा लें हमारे फंक्शन में।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे कि आपने देखा, कहीं टैलेंट खो ना जाए, गुम ना हो जाए, और सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी, जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री जी भी बोलते हैं, जहां शिक्षा नहीं पहुंच पाती वहां शिक्षा खुद जाके पहुंच जाती है। और ऐसे आपने, मैंने आपको बता दिया, ग्रैंड फिनाले जो है UBHARTE KALAKAAR, UBHARTE KALAKAAR मतलब बच्चे हैं, तारे ज़मीन पर है, ज़मीन पर ही होने चाहिए और यहाँ ही चमकने चाहिए। तो ऐसे शो को लेके आ रहे हैं JACKSON CULTURAL INSTITUTE OF SOCIETY grand finale season 2 जो है उभरते कलाकारों का, वो यहाँ पे के आर रिसोर्ट अखनूर में है।
जो जो ये वीडियो देख रहा है और अपने लोगों को शेयर भी कीजिए कि लोगों तक एक मैसेज जो है वो पहुंच जाए। कल 10 बजे ये ऑडिशंस जो हैं वो शुरू हो जाएंगे। ग्रीन कार्ड एंट्री जो है वो भी आपको मिल सकती है। आप डायरेक्ट यहाँ पे अपने बच्चों को लेके आ सकते हैं और उनकी कला को यहाँ पे चांद चांद लगा सकते हैं। तो <clears throat> दोस्तों, कल भूलिए ना, 10:30 बजे के आर रिसोर्ट अखनूर में आप क्या इंतज़ार कर रहे हैं JACKSON INSTITUTE, जो कि आपको बहुत बड़ा एक प्लेटफॉर्म देने जा रहे हैं। वीडियो को शेयर कीजिएगा, अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर रखिएगा और ये सारा मैसेज जो है अपने कलाकारों को बढ़ाने के लिए आगे पहुंचाने में हम लोगों की मदद कीजिएगा। मुझे दीजिए आज्ञा, मैं कैमरामैन विक्रांत के साथ राबिया खजूरिया, Dainik State Samachar के लिए।